शामली में कॉलोनी में दिन निकलते ही स्विफ्ट कार में एक युवक का गोली लगा शव मिलने से कॉलोनी में के लोगों में सनसनी फैल गई। मामले की सूचना पुलिस को दी गई। सूचना पर पहुंची पुलिस ने मृतक की शिनाख्त के बाद शव कब्जे में ले लिया। पुलिस हत्या या आत्महत्या जांच में जुटी हुई है। फॉरेंसिक टीम ने घटना का निरीक्षण करते हुए सबूत जुटाए। जानकारी के अनुसार सोमवार को दिन निकलते ही शामली जनपद के कांधला पुलिस को सूचना मिली कि कस्बे की बड़ी नहर पटरी स्थित सरकारी डाक बंगले के निकट कॉलोनी में एक स्विफ्ट कार में एक युवक का गोली लगा शव पड़ा हुआ है। सूचना मिलते ही मौके पर क्षेत्राधिकारी अमरदीप मौर्य, थानाध्यक्ष देवेंद्र शर्मा पुलिस बल के साथ पहुंचे और शव की शिनाख्त गांव भारसी निवासी अट्ठाईस वर्षीय पोंटी पुत्र राहुल के रूप में की है। बताया जा रहा है कि काफी दिनों से कॉलोनी में ही रह रहा था। पुलिस ने घटनास्थल का निरीक्षण करने के बाद युवक के शव को कार से बाहर निकाला। जानकारी के अनुसार युवक की कनपटी पर गोली लगी हुई है और हाथ में तमंचा रखा हुआ था। पुलिस के अनुसार युवक ने खुद को गोली मारकर सुसाइड की है। घटना की जांच करने के लिए मौके पर फॉरेंसिक टीम को बुलाया गया है। फॉरेंसिक टीम ने भी मौके पर पहुंच करके निरीक्षण करते हुए सबूत जुटाने का प्रयास किया है।
सर, एक बॉडी मिली है नहर पे, क्या मामला?
आज बाईस तारीख को जो है थाना कांधला क्षेत्र में एक कॉलोनी है राधा कुंज के नाम से, सूचना प्राप्त हुई कि एक व्यक्ति के द्वारा सुसाइड कर लिया गया। इस सूचना पर थाना कांधला की पुलिस के द्वारा उच्च अधिकारियों के द्वारा घटनास्थल का निरीक्षण किया गया। मृतक की पहचान पीयूष सनाफ राहुल के रूप में की गई। ये मूल निवासी भारसी के थे और इनके पास एक तमंचा मिला है और उसी से इन्होंने फायर किया है। फील्ड यूनिट की टीम मौके पर आई, शव का पंचायतनामा भर के पोस्टमार्टम हेतु भेजा जा रहा है, जिसमें शेष विधिक कार्रवाई की जा रही है।